Hello friends, welcome back to the my channel. जैसे कि आप लोग के यहाँ पे थंबनेल पे दिख रहा होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं। देखिए, ये आप लोग के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी होगा कि हम लोग को ये जो आप लोग का जो टेन दिन टेन डेज बच चुका है, उस टेन डेज में इंग्लिश को पास करने के लिए हम लोग को कैसे प्रिपरेशन करना है या क्या प्रिपरेशन करना है या कौन से टॉपिक को कितने देर पढ़ना है, कितना मार्क्स का कौन पूछेगा, ये सब जानना हमारे लिए बेहद ही ज़रूरी हो जाता है। तो देखिए, आप लोग लाख पढ़ते होंगे, ये it doesn't matter, matter is that आप लोग एग्जाम के पीरियड में कितने चीज़ों को आप रिकॉल कर पाते हैं, कितने चीज़ों को मेमोराइज कर पाते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे थंबनेल में ही लगाया है कि आप लोगों को BCECE le को पास क्रैक करने के लिए, पास करने के लिए इंग्लिश पास करना बहुत ही ज़रूरी है। तभी आपका पूरा पूरा कॉपी चेक हो गया, नहीं तो आपका कॉपी ही चेक नहीं किया जाएगा जब आप इंग्लिश में क्वालिफाई ही नहीं करोगे। तो देखिए, आज हम लोग यहीं पर बात करने वाले हैं कि इंग्लिश को क्वालिफाई करने के लिए कौन कौन से टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, कौन कौन से टॉपिक्स हम लोग को कवर करना चाहिए और कौन कौन से टॉपिक हमको स्किप करना चाहिए था। तो आज का वीडियो में हम लोग यही सब डिटेल्स में जानेंगे। तो चलिए आइए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जो सबसे पहले आप लोग BCECE le को जो 2020 में आप लोग को क्रैक करना चाहते हैं, तो देखिए सबसे पहले आपको इंग्लिश में आपको सबसे पहला आपका काम क्या होना चाहिए, स्पेलिंग मिस्टेक के आपको ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। यानी कि स्पेलिंग मिस्टेक आप चाहे जहाँ से भी कवर करें, जैसे भी कवर करें, आपको हंड्रेड परसेंट करना है। और मैं अपने चैनल पर इन सारे का मैं आपको पूरा पूरा फुल डिटेल्स में आप लोग को यहाँ पे कराने वाला हूँ। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं आपको कुछ टिप्स भी दूंगा जिससे कि आपको ये बहुत ही प्रॉफिट साबित होगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या कंप्लीट करना है, स्पेलिंग मिस्टेक करना है, क्योंकि इससे कम से कम तीन या चार नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल ही जाते हैं, ठीक है। Then उसके बाद से हमको कवर करना है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। Then उसके बाद से हमको साइनोनिम्स, एंटोनिम्स और सिमिली करना है, ठीक है। उसके बाद से हमको क्या करना है, सिलेबल को यहाँ पे कंप्लीट करना है, ठीक है। और देखिए, मैं आगे बढ़ने से आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे चैनल पर पहली बार आऊँगा तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब तो जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ अपने हो सके तो अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले हमको क्या करना है यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक, देन उसके बाद one word substitution, synonyms, antonyms और सिमिली और सिलेबल को कंप्लीट करना है, ठीक है। देन उसके बाद से देखिए हमारे पास और भी टॉपिक है यहाँ पे, मैं वन बाई वन करके आप लोगों को एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ। देखिए दोनों, देन उसके बाद से जैसे कि हम लोग को एग्जाम में देखने को मिला होगा कि एनिमल या बर्ड का कोई नेम दे देगा और उसका मेल पोर्शन दे का नाम पूछेगा कि उसका मेल पोर्शन का नाम क्या है, या फीमेल का पूछ सकता है, या यंग्स के नाम पूछ सकते हैं, या ग्रुप के नाम पूछ सकते हैं, या उसके साउंड के नाम पूछ सकते हैं। तो मैं इनको अपने आने वाले वीडियो में यहाँ पे फुल कंप्लीट मैं इस चीज़ को कराऊंगा, तो ये आप लोग के लिए बहुत ही प्रॉफिट होगा यहाँ पे, ठीक है। देन उसके बाद से हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग को जो यहाँ पे टॉपिक को कंप्लीट करना है वो हम लोग को इडियम्स एंड फ्रेज कंप्लीट करना है, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, आप लोग को इडियम्स एंड फ्रेज कंप्लीट करना है, जिसके मैं आप लोग को एक वीडियो में ऑलरेडी पहले से प्रोवाइड कर दिया हूँ, ठीक है। और भी मैं अपने आने वाले वीडियो में इडियम्स एंड फ्रेज का बहुत ही सारा वीडियो आप लोग को मैं प्रोवाइड करूँगा। देन उसके बाद से आपको एडजेक्टिव पे फोकस करना है, क्लस्टर काउंट करना है, ठीक है। उसके बाद से वॉइस पे भी आप लोग को फोकस करना है।
देखिए वॉइस हालांकि उतना ज़्यादा पूछे नहीं जाते हैं एग्जाम में, बट मैं मान के चलूँगा कि आपके एग्जाम में इस बार पूछे जरूर जाएंगे, क्योंकि पिछले बार क्वेश्चन मात्र एक ही आया था, तो इस बार में भी कम से कम एक या दो तो आएगा ही आएगा। तो वॉइस भी आप लोगों को कंप्लीट रखना पड़ेगा, ठीक है। Then उसके बाद से हम लोग को फोनेटिक पे फोकस करना चाहिए था। फोनेटिक्स पे भी कम से कम दो या तीन नंबर के आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल ही जाएंगे। Then उसके बाद से हम लोग को प्रिपरेशन कंप्लीट करना है और उसके बाद से लास्ट में हम लोग को यहाँ पे कॉमन एरर भी कंप्लीट करना पड़ेगा। देखिए कॉमन एरर में मैं आपको बहुत सारे टॉपिक्स कवर करने पड़ते हैं, तब आप कॉमन एरर का क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। देखिए कॉमन एरर में आपको सबसे पहले सिंटेसिस आना चाहिए था, जिसको हम लोग सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी बोलते हैं। Then उसके बाद से नाउन या नंबर ऑफ केसेस जो भी है उसको भी स्टडी करना पड़ेगा। उसके बाद से प्रिपोजिशन और एडजेक्टिव और वर्ब भी आपका कंप्लीट होना चाहिए। टेंस और वॉइस भी आपका कंप्लीट होना चाहिए, प्रीपोजिशन भी आपका कंप्लीट होना चाहिए, कंजक्शन और आर्टिकल, इन सारे के समेशन कर करके जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो आप लोगों को कॉमन एरर में देखने को मिल जाएगा। तो मैं हालांकि कॉमन एरर पर भी आप लोगों का एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो वहाँ पे भी मैं कुछ रूल को आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा जो कि बहुत ही आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल फुल होने वाले रहेंगे, ठीक है। तो देखिए कम से कम इतने टॉपिक को आपको क्या करना है, प्रिपरेशन करने हैं, तभी आप इंग्लिश में क्वालिफाई कर पाइएगा। अब हम लोग बात ये करते हैं कि हम लोग इंग्लिश क्वालिफाई करने के लिए हम लोग को कैसे अपने प्लानिंग को यहाँ पे फुलफिल करना पड़ेगा। तो देखिए मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहता हूँ, देखिए स्पेलिंग मिस्टेक अभी मैंने अपने चैनल पर नहीं कराया है, मैं इसको अपने आने वाले वीडियो में ज़रूर कराऊंगा। उसके बाद से हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी करेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद से साइनोनिम्स और एंटोनिम्स भी अपने आने वाले वीडियो में हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले रहेंगे, ठीक है। अब देखिए उसके बाद से मैंने सिमली की बात की तो सिमली मैं अपने चैनल पर पहले से ऑलरेडी करा चुका हूँ। उसके बाद से सिलेबस भी मैंने सिलेबल भी मैंने करा दिए हैं, ठीक है। और अपने आने वाले वीडियो में इस वाले पोर्शन को भी मैं क्या करूँगा, आप लोग के साथ कंप्लीट बात करूँगा। Then उसके बाद से हम लोग बात करते हैं इडियम्स एंड फ्रेज की। देखिए इडियम्स एंड फ्रेज में मैंने अभी आप लोग बोला कि इसके मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिए हैं, ये आपको कंप्लीट हो जाएंगे, ये मैं अब आपसे वादा करता हूँ, ठीक है। उसके बाद से मैं एडजेक्टिव भी आपको चैनल पे करा दिया हूँ और क्लस्टर काउंट भी मैंने आपको बता दिया। और नेक्स्ट का जो मेरा वीडियो आएगा वो वॉइस के ऊपर आएगा, जो कि कंप्लीट, ये मैं आपको वॉइस एक ही दिन में कंप्लीट करा दूंगा, एक या दो मैं वीडियो बनाऊंगा जिससे आपका वॉइस जो है कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। Then उसके बाद से हम लोग को बात करना पड़ेगा फोनेटिक्स के ऊपर। तो फोनेटिक्स के ऊपर मैं कल नहीं परसों से मैं फोनेटिक्स के ऊपर वीडियो बना दूंगा आपका, ठीक है। Then उसके बाद से हम लोग बात करते हैं प्रीपोजिशन की। देखिए प्रीपोजिशन भी आपका कम से कम दो नंबर के आपके एग्जाम में आते हैं, तो इसको भी हम लोग को देखना बहुत ही ज़रूरी बन जाता है। तो ये अपने वाले आने वाले वीडियो में अभी इसको हम लोग क्या करेंगे, कंप्लीट बात करेंगे। Then उसके बाद से हम लोग कॉमन एरर के ऊपर बात करेंगे। तो देखिए कॉमन एरर में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर पाऊँगा, बट वैसे ही क्वेश्चन मैं पिकअप करूँगा जो कि आपके एग्जाम में बहुत ही ज़रूरी होंगे या पूछे गए होंगे उसके बेसिस पे, वहीं आपका मैं क्या यहाँ पे कॉमन एरर कंप्लीट करा पाऊँगा। तो देखिए आपको कम से कम एग्जाम में पास करने के लिए दस प्लस आपको क्या करने पड़ेंगे, एग्जाम में आपको इंग्लिश में पास करने के लिए क्वेश्चन को करेक्ट करने पड़ेंगे।
ठीक है। तो यदि आप जो कुछ भी मैंने अभी आपको बताया यहाँ पे, यदि उतना आप कंप्लीट कर ले तो I hope कि आप कम से कम यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन को तो आप कंप्लीट कर ही कर पाओगे, हंड्रेड परसेंट I guarantee you, ठीक है। तो इतना कर लेते हो तो आप जो है इंग्लिश में ज़रूर हंड्रेड परसेंट कम्प्लीटली आप क्या कर पाओगे, क्वालिफाई कर पाओगे। तो मैं, मुझे लगा कि यही इन्फॉर्मेटिव रहेगा आप लोगों को वीडियो बनाने के लिए, तो मैंने ये चीज़ आप लोगों को समझा दिया, ठीक है। I hope कि आप लोगों को पता होगा, नहीं भी पता होगा तो ये उनको लिए वीडियो तो प्रॉफिट होगा ही होगा। साथ ही साथ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं कंप्लीट BCECE le को क्रैक करने के लिए एक पहले से ही चैनल में आपको चैनल पर आप जाइएगा तो वहाँ पर मैं कंप्लीट मतलब BCECE le पास करने के लिए हमने एक प्ले लिस्ट बना रखा है कि इंग्लिश को कैसे पास करना है। तो उस प्ले लिस्ट में जो भी मैं वीडियो ऐड करता हूँ वो आप हंड्रेड परसेंट देखा कीजिए, क्योंकि वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही मददगार साबित होने वाला रहेंगे। तो चलिए गाइस, आज के लिए मैं इतना रखता हूँ, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।